नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्वास्तिक कहां पर बनानी चाहिए कि लक्ष्मी का आगमन सुगमता से हो। धन की देवी लक्ष्मी और धन के देवता गणेश को स्वास्तिक का प्रतीक माना गया है पुराणों में। स्वास्तिक को परब्रह्म की संज्ञा दी गई है सनातन धर्म में। शुभ हो, कल्याण है जिसका अर्थ वो स्वास्तिक है। दोस्तों, घर में पूजा के स्थान पर चांदी का स्वास्तिक की स्थापना करनी चाहिए। आप छोटा भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। शुभ मुहूर्त में आप जैसे ही सामने अभी दुर्गा पूजा है तो आप दुर्गा पूजा के अष्टमी के दिन, नवमी के दिन, दसवीं के दिन भी स्थापित कर सकते हैं। और नित्य दिन आप उस स्वास्तिक की पूजन करें, उसमें कुमकुम लगाएं और उनकी पूजन करें, क्योंकि स्वास्तिक में सभी देवी देवताओं का वास होता है। आप स्वास्तिक का पूजन अगर करते हैं तो आपका पूजन संपूर्ण हो जाता है, अखंड लक्ष्मी की प्राप्ति भी होती है घर में। साथ ही अगर आप हल्दी से स्वास्तिक बनाते हैं उत्तर पूर्व कोण में, यानी कि भगवान का जो कोना होता है इस स्थान में, तो आपके घर में सबों का स्वास्थ्य बेहतर रहेगा और उत्तम सुख शांति की प्राप्ति होगी। प्रसन्नता का वातावरण रहेगा घर में, क्लेश नहीं होगा। पूजा के थाली में अगर आप कुमकुम से स्वास्तिक बनाकर पांच प्रकार के अन्न रखकर दीपक जलाते हैं तो इससे स्थिर लक्ष्मी का वास होता है। दोस्तों, कभी भी उल्टा स्वास्तिक नहीं बनाना चाहिए, लेकिन एक टोटका है उल्टे स्वास्तिक का, आइए हम बतलाते हैं। अगर आपका लंबे समय से काम अटका हुआ है, कार्य पूरा नहीं हो रहा है, चाहे वो शादी विवाह का मामला हो, भूमि भवन खरीदने का बेचने का मामला हो, कोई भी मामला हो या तरक्की पाने का मामला हो, आप मंदिर जाएं कुमकुम लेकर और मंदिर में उल्टा स्वास्तिक बना दें और मनोकामना पूर्ण होने के बाद उसी स्थान पर सीधा स्वास्तिक बना दें। ये अचूक टोटका है, आप करके देखें। गुरुवार के दिन अगर आप स्वास्तिक घर के मुख्य द्वार के दोनों साइड नौ अंगुल चौड़ा और नौ अंगुल लंबा, यानी कि लंबाई चौड़ाई एक समान वाले आकार में बनाएं और दोनों साइड खड़ी रेखाएं दो दो देना ना भूलें, क्योंकि खड़ी रेखाएं स्वास्तिक के दोनों साइड रहने से लक्ष्मी जी को बांधा जाता है इस खड़ी रेखाओं के द्वारा। आप करके देखें। इसके अलावे दुर्गा पूजा में षष्ठी तिथि को यानी छः पूजा के दिन आप घर के मुख्य द्वार के दोनों साइड जरूर स्वास्तिक बनाएं। घी और सिंदूर मिक्स करके लक्ष्मी का आगमन होगा, लक्ष्मी माँ प्रसन्न रहेगी, घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहेगी, अन्न धन की कभी भी कोई कमी नहीं होगी। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया।